Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Free Fly. तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे YouTube channel पे। तो आज फिर से हम आपके लिए लेकर आ गए हैं एक नया वीडियो, थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग। तो जैसे कि जो हमारे पुराने व्यूअर्स होंगे, जिन्होंने हमारे व्लॉग्स देखे होंगे, उनको पता होगा कि अभी हाल ही फिलहाल में हम लोग नागपुर गए हुए थे और वहाँ पर हम लोगों ने वहाँ की बहुत सारी फेमस जगह पे विजिट किया, जिसमें से था एक rail museum, जिसका छोटा सा व्लॉग तो हम लोग आपके साथ शेयर कर चुके हैं, बट यहाँ पर हम आपके लिए लेकर आ गए हैं उसकी फुल डिटेल वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों rail museum जाने के लिए सबसे अच्छा मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो मेट्रो। नागपुर की मेट्रो बहुत अच्छी है। आप वैसे बाय रोड भी जा सकते हैं, पर मेट्रो फैसिलिटी नागपुर में बहुत अच्छी है, तो आप जा सकते हैं। अलग अलग जगह से हर हर तरफ से वहाँ पे रेल मेट्रो की जो कनेक्टिविटी है। हम लोग लोकमान्य नगर से गए थे, तो लोकमान्य नगर से हम लोग गए और ज़ीरो माइल उतरे थे। ज़ीरो माइल से भी पास में ही है rail museum, बट वहाँ से आपको ऑटो लेना पड़ेगा। वैसे गद्दी गोदाम स्क्वायर अगर आप उतरेंगे तो वहाँ से सबसे पास में है, और नहीं तो आप नागपुर रेलवे स्टेशन का जो मेट्रो स्टेशन है वहाँ से भी आ सकते हैं, बट वहाँ से भी आपको थोड़ा सा दूरी पड़ेगा, आपको ऑटो लेना पड़ेगा। तो जैसा आपको कन्वीनियंट हो आप आ सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम लोग पहुँच चुके हैं rail museum. तो दोस्तों ये है छोटी लाइन रेलवे संग्रहालय, जी हाँ, narrow gauge rail museum. तो चलिए चलते हैं और अंदर विजिट करते हैं। अंदर विजिट करने के लिए आपको टिकट लेने पड़ेंगे। टिकट की जो डिटेल है वो यहाँ पर दी हुई है। एडल्ट्स के लिए पच्चीस, बच्चों के लिए दस रुपये की टिकट है। और अगर आप toy train की सर्विस लेना चाहते हैं, उसमें बैठना चाहते हैं, तो उसके भी चार्जेस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। और जो टिकट काउंटर है वो भी थोड़ा अलग डिज़ाइन से बना हुआ था। जो पुराना जो रेल का जो डिब्बा होता है, बॉगी होती है, उसके अंदर ही वो टिकट की काउंटर की फैसिलिटी थी। तो यहाँ पर हम लोग अंदर घुस चुके हैं और अंदर घुसते ही सामने ही बहुत बड़ा सा पार्क है। इसके अंदर आप आ सकते हैं अगर बच्चों के साथ खासकर, क्योंकि बच्चों के लिए यहाँ पर बहुत कुछ है। पार्क है, झूले हैं और साथ ही साथ सीखने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि अब ये नैरो गेज लाइन तो बंद हो चुकी है। इनफैक्ट मेरे लिए भी ये थोड़ा नया था, क्योंकि मैंने भी ये शायद अपने होश में ये चीज़ें नहीं देखी हैं। तो यहाँ पर हम लोग पहुंच चुके हैं और पहुंचते ही अंदर मेन हम लोग थोड़ा दोपहर के टाइम आए थे तो हल्का सा धूप है, आप थोड़ा सा शाम के टाइम आ सकते हैं। टाइमिंग इसकी अलग अलग है, ये सब दिन ओपन रहता है, सिर्फ मंडे को क्लोज रहता है। अदरवाइज़ ये बाकी सारे दिन संडे से लेकर मंडे सिर्फ क्लोज रहता है, बाकी ये सब दिन ओपन रहता है। सुबह के टाइम भी ओपन होता है, शाम के टाइम भी ओपन होता है, तो आप लोग आ सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं और काव्या इस टाइम सो चुकी थी, इसको उठाने की मैं कोशिश कर रही हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एंट्री करते ही सबसे पहले आपको एक बहुत बड़ा सा पार्क दिखेगा, चिल्ड्रन पार्क है। यहाँ पर बच्चों के लिए बहुत कुछ है। वैसे मेन ये जो museum है वो बच्चों को एक्सप्लोर करने के लिए ही है। यहाँ पर ज़्यादातर स्कूल बच्चे जो है वो पिकनिक के लिए आते हैं।
तो यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं और आज वीक डेज था तो पूरा जो ये पार्क है वो खाली है। तो आप देख सकते हैं अंदर घुसते ही आपको बहुत बड़ा एरिया लॉन टाइप दिख रहा है, यहाँ पर बैठने की फैसिलिटीज़ है। और जैसे जैसे आप अंदर बढ़ेंगे फिर उसके बाद जो rail museum के जो चीज़ें हैं वो सब आपको यहाँ पर देखने के मिलेंगी रेल से रिलेटेड। तो सबसे पहले यहाँ पर पार्क है, पार्क में अलग अलग एनिमल्स के स्टैच्यूज़ है, एलिफेंट है, डियर है, जिसे बच्चे ज़्यादा अट्रैक्ट हो सकते हैं। तो जय और बहुत सारे झूले भी हैं। तो आप अगर आप बच्चों के साथ आ रहे हैं तो डेफिनेटली आपके बच्चे यहाँ पर एंजॉय करने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं। और धीरे धीरे जब धूप ढल रहा था उसके बाद जाके अच्छा लग रहा था घूमने में। तो यहाँ पर काव्या सो गई है, हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। तो सामने ही आपको दिख रहा होगा एक पुराना स्टीम इंजन। तो चलिए वहाँ चलते हैं और एक्सप्लोर करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग साइड में आ गए क्योंकि काव्या सो चुकी।
तो हम लोग इस rail museum में आए हुए हैं और एंट्री करते आपको सबसे पहले यहाँ पर दिखेगा ये पुराना लोकोमोटिव जो कि छोटी लाइन में पहले ही यूज़ होता था, अब तो इसका यूज़ नहीं है, तो इसको museum में बस शो पीस की तरह रखा हुआ है। अब ये देखने को भी नहीं मिलता है, तो हम लोग वीडियो में देख के ही इसको यादों को अपनी ताज़ा करते। तो आइए आपको लेके चलते हैं। यहाँ पर एक इसका रखा हुआ इसमें आपको, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। स्टीम इंजन था, टाइप दी हुई है, कैटेगरी जो भी इसकी फुल डिटेल आपको यहाँ पर लिखी हुई है, आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये बस शोपीस के लिए है, museum है तो अंदर जाने के लिए यहाँ पर आपको आप अंदर जाके देख सकते हैं कैसा फील होता था पहले के ज़माने में, स्टीम इंजन स्टीम ये लेकर और फिर ये गाड़ी को खींचा जाता था। अब तो बहुत ज़्यादा डेवलप हो चुकी है हमारे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शायद उस टाइम पे जो लोको पायलट होते होंगे वो ऐसे यहाँ से खिड़की से देखते हुए अपनी गाड़ियों को चलाते होंगे। तो बस ये अभी शुरुआत है, ये आपको एंट्री के पास ही यहाँ पे दिखता है। तो चलिए अब आगे देखते हैं यहाँ पर और क्या क्या है।
तो देखा दोस्तों आपने एंट्री करते यहाँ पर सबसे पहले ये पुराना स्टीम इंजन है, ये रखा गया है शोपीस के लिए, जिसको अच्छे से पेंट करके मेंटेन करके रखा गया है, जिससे कि यहाँ पर लोग आएँ और देखें कि पहले के टाइम पे रेलवे कैसा था और कहाँ से कहाँ रेलवे अब डेवलप हो चुका है। तो ये स्टीम इंजन है, इसके अंदर ऑब्वियस है कि जो कोल था वो डालकर पहले यूज़ किया जाता था। तो बस अब तो ये यादों में ही है और अब तो रेलवे बहुत आगे जा चुका है, अब तो बुलेट ट्रेन का ज़माना आ रहा है दोस्तों। तो ये स्टीम इंजन बस अब हमारी यादों में ही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक, एक छोटा सा जो इंजन है ये एंट्री के एकदम एंट्री गेट से थोड़ा सा आगे ही लगा हुआ है। तो ये तो हम लोगों ने देख लिया, एक्सप्लोर कर लिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काव्या उठ गई थी, तो अब और अच्छे से हम लोग घूमेंगे। तो यहाँ पर हम लोगों ने फिर बहुत सारी फ़ोटोज़ वीडियो, स्पेशली आप फ़ोटोज़ वीडियोज़ वहाँ निकाल सकते हैं, एक यादगार है। और साथ ही साथ अगर आप बच्चों के साथ आ रहे हैं तो आप उन्हें कुछ सिखा सकते हैं, बता सकते हैं कि पहले हमारा जो रेलवे था वो कैसे था, कैसे छोटी लाइन जो नैरो गेज लाइन है वो चलती थी। अब तो बहुत डेवलप हो चुका है, इलेक्ट्रिक लाइन्स आ चुकी हैं। तो यहाँ पर काव्या को बैठा के हम लोगों ने पिक्स लिए, फिर हम लोगों ने भी बैठकर पिक वीडियोस ये सब शूट किया है। वो सब आपको मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे दिख जाएंगे इससे रिलेटेड वीडियोस। तो यहाँ पर मैं फिर काव्या को लेकर स्टीम इंजन के यहाँ ऊपर आ चुकी हूँ। तो यहाँ पर हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया, स्पेशली जैसा कि मैंने बार बार ये चीज़ मैं बता रही हूँ कि अगर आप बच्चों के साथ आ रहे हैं तो आप खूब इंजॉय कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अंदर का कंस्ट्रक्शन इसका कैसा है। इसी होल में जो है वो कोल डालकर तब इस जो इंजन है, लोकोमोटिव है, इसको चलाया जाता था पहले।
तो इसी में दोस्तों कोल डलता है, जिसकी वजह से ये स्टीम इंजन जो है वो चल ऑपरेट होता था। तो ये सब तो अब देखने को नहीं मिलता, museum में ही की नज़ारे मिलते हैं देखने को।
शावर चालू हो गया, फाउंटेन।
तो दोस्तों जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपको museum के दोनों साइड में पार्क दिखेंगे। बहुत बड़ा पार्क है, बहुत बड़े एरिया में ये जो rail museum है ये फैला हुआ है और दोनों साइड आपको बच्चों के लिए बहुत सारे झूले, साथ ही साथ बहुत सारा इंटरेस्टिंग सा आइटम दिखेगा। तो आप आराम से आकर यहाँ पर अपने बच्चों को एंजॉय करवा सकते हैं, झूला झुलवा सकते हैं। बहुत सारे तरीके के टॉयज़ हैं, झूलने के लिए झूले हैं। तो दोस्तों जो ये rail museum है नागपुर का, ये आपको भारत की रेल की रेल इतिहास की यादों में डूबने का एक मौका देता है। क्या आप जानते हैं नैरो गॉज रेलवेज का भारत में एक अलग ही महत्व रहा है। अठारह सौ सरसठ में पहली बार इसकी शुरुआत हुई थी और ये प्राइमरीली छोटे शहरों और गांव को जोड़ने के लिए इस्तेमाल की गई थी। ये जो गॉज है, मतलब जो छोटी लाइन है, ये छोटे होने के कारण पहाड़ी इलाकों में भी आसानी से रेल बिछाई जा सकती थी, इसलिए ये नैरो गेज लाइन का उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा महत्व था। छोटी लाइन जिसको कहा जाता। नैरो गॉज रेलवेज का एक बढ़िया उदाहरण है नागपुर। यहाँ का नैरो गॉज रेलवे museum इस हेरिटेज को संभालने का काम कर रहा है। अगर आप हिस्ट्री बफ हैं या सिर्फ रेल के फ़ैन हैं, ये जगह आपको ज़रूर ज़रूर पसंद आएगी। तो आप ज़रूर एक बार यहाँ पर विज़िट करिए, आपको बहुत कुछ यहाँ देखने को मिलेगा। इस museum में आप देख सकते हैं कुछ रेयर लोकोमोटिव, पुरानी टिकट मशीन, और यहाँ पर आप वो सब कुछ देख सकते हैं जो एक ज़माने में नैरो गॉज ट्रेन का हिस्सा हुआ करती थी। यहाँ एक स्पेशल गैलरी भी है जिसमें उन डीजल और स्टीम इंजन्स का प्रदर्शन किया गया है जो एक ज़माने में हिंदुस्तान के कोने कोने में चलती चलती थी। सिर्फ देखने का ही नहीं, ये museum इंटरैक्टिव का भी ध्यान रखता है। आपको यहाँ एक रियलिस्टिक ट्रेन सिमुलेटर मिलेगा जिसमें आप खुद एक ट्रेन ड्राइवर की तरह फील कर सकते हैं। बच्चों के लिए तो यहाँ काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग है, काफ़ी कुछ सीखने को है। तो आप लोग ज़रूर एक बार बच्चों को यहाँ पर लेकर आइए, यहाँ विजिट ज़रूर करिए।
ये है डिब्बे के गार्ड साहब इस ट्रेन के, जो कि रुकवा रहे। और ये होता था गार्डों गार्ड का डिब्बा, अंदर ये लोग अपना रुकते थे। सब कुछ पुराना लोहा लक्कड़ का बना हुआ museum है। ब्रेक वैन है ये।
और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर toy train भी चलती है जिसके टिकट का प्राइस ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। आप छोटे बड़े हर कोई इस पर चढ़ सकता है। तो ये पूरे पार्क का जो राउंड है वो आपको लगवाते हैं। तो बस वही है कि बच्चों के साथ बड़े भी बच्चे बन जाते हैं। तो आप लोग यहाँ पर आइए तो ज़रूर इस toy train को एंजॉय करिए। तो हर हर पाँच दस मिनट पे जो toy train है वो खुलती है। आप लोगों को बस टिकट लेना है। टिकट जो पार्क में एंट्री का प्राइस है वो भी twenty five rupees per person है एडल्ट्स के लिए और टेन रुपीज़ चिल्ड्रन के लिए है। और जो toy train का प्राइस है वो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ है। तो आप लोग आराम से आकर इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग भी आगे जा रहे हैं। हम लोगों ने जो museum है वो अच्छे से विज़िट कर लिया, हर एक चीज़। I hope हमने आपको हर एक कोने को ज़रूर वीडियो में शो किया है। बाकी अब इधर चलते हैं और toy train का एंजॉय करते हैं। तो काव्या के बहाने हम लोग भी यहाँ पर चढ़ गए। भाई बचपन <laughs> बच्चे के साथ बच्चा बनना भी अच्छा लगता है कभी कभी। तो आप लोग भी ज़रूर आइए और इस सफ़र को एंजॉय करिए, आप लोगों को बहुत डेफिनेटली बहुत मज़ा आएगा। तो जब ये toy train फिल हो जाती है, पूरे अच्छे से भर जाती है, उसके बाद ही ये स्टार्ट होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सीटें एकदम छोटी छोटी सी, ऑब्वियस है toy train है तो उसी तरीके से होंगे। तो यहाँ पर जब पूरे अच्छे से सब लोग तीन से चार डिब्बे होते हैं, जब सब लोग बैठ जाते हैं, भर जाती है, उसके बाद जो ये toy train है ये चलती है, पूरे पार्क का राउंड आपको देती है। तो यहाँ पर हम लोग भी बैठ चुके हैं और स्टार्ट करते हैं अपनी जर्नी को। तो ये एक फ़न पार्ट है, अगर आप लोग बच्चों के साथ आ रहे हैं तो वो लोग डेफिनेटली इसको एंजॉय करेंगे। तो यहाँ से जो हमारी ट्रेन है वो स्टार्ट हो चुकी है और आप देख सकते हैं पापा मम्मी को भी हम लोगों ने ज़बरदस्ती यहाँ पर बैठा दिया है। तो चलिए चलते हैं और एंजॉय करते हैं। पहाड़ों में तो नहीं, यहाँ के नागपुर के rail museum में ही चलिए अभी फ़िलहाल toy train का मज़ा लेते हैं। बाकी दार्जिलिंग और पहाड़ों में तो फिर जब जाने का मौका लगेगा तब चलेंगे, अभी यहीं पे एंजॉय करते हैं। तो आप देख सकते हैं हम लोगों के चेहरे से कितने हम लोग खुश हैं।
चलो हमारी ट्रेन निकल चुकी है,
पूना के लिए
अगला स्टॉप पूना।
लग रहा है बचवाड़ा सब सारे
टर्न लेगा ना तो रिकॉर्ड करना, आगे इंजन का टर्न ले।
ले ले।
तो दोस्तों आप लोग भी ज़रूर यहाँ पर आइए, यहाँ पर बहुत कुछ आपको सीखने का मिलेगा। साथ ही साथ बहुत बड़े एरिया में ये rail museum है, तो आप लोग अच्छे से यहाँ पर क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं और बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। छोटी लाइन के बारे में, जो नैरो गेज लाइन थी उसके बारे में मुझे खुद यहाँ पर आके बहुत कुछ सीखने को मिला, क्योंकि मुझे शायद याद नहीं है कि मैंने अपने होश में ये नैरो गेज रेलवे लाइन को देखा है। तो आप जब भी नागपुर आए narrow gauge rail museum ज़रूर देखें। ये सिर्फ एक museum ही नहीं बल्कि भारत के रेल इतिहास की यादों का एक जीता जागता सफ़र है। आप लोग यहाँ डेफिनेटली आपको मज़ा आएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को चलिए यहीं पे एंड करते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी। Thank you, bye bye, take care. Channel को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोज़ को लाइक करिएगा, कॉमेंट करिएगा, अपने अपने फैमिली का ध्यान रखिएगा और इसी तरीके से अपना सपोर्ट और प्यार हमें देते रहिएगा दोस्तों, जिससे कि हम आपके लिए इसी तरीके से वीडियोस लेकर आते रहे। और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिले। तब तक अपने फैमिली का और अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.